हमें बता दीजिए, आप हमें बता दीजिए कि क्या क्या मतलब ये क्या किया है आपने, ये बता दीजिए
प्लम्ब है भाई।
बोले तो बोले क्या, कहें तो कहें क्या।
कि what the hell is this. Last over में एक बॉल नहीं मिली हरमन को, पहली बॉल के अलावा पाँच बॉलें वेस्ट कर दी। भाई पाँच बॉल में कम से कम दो चौके तीन चौके तो लगा सकती थी, फोर्टीन रन ही तो चाहिए थे, क्या ज्यादा रन चाहिए थे?
हम्म।
और वर्ल्ड कप खत्म हो गया।
अब बस अब उम्मीद में रहिए कि आप पाकिस्तान
खत्म तो
Your World Cup is
हरा
नहीं है
done and dusted, now it's over for you.
they.
Pakistan, अब कुछ कर सके तो वही है।
अब आप क्या उम्मीद कर रहे हो कि हाँ पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हरा दे, हमारी रन रेट ये हो जाए वो हो जाए। अभी भी वैसे it's not a big blow to your run rate. अगर वाकई पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हरा सकता है तो आप शायद चली भी जाए रन रेट के ऊपर, अगर आपकी रन रेट बेहतर रही सबसे तो।
हम्म, रन रेट तो कम नहीं हुआ। दस रन से नौ रन से हारे हो भाई,
लेकिन अब आप चाह रहे हो पाकिस्तान हरा दे, हाँ तो कितने रन से हारे हो आप? ज्यादा रन से तो नहीं
नौ रन से आप हारे
नौ रन से आ रहे हो।
हारे हो, नौ रन से हारे हो आप। नौ रन से INDIA हार गई है। पॉइंट्स टेबल जो अपडेट होगा, अपडेट होगा वो दिखा दीजिएगा। बीस ओवर में one forty two for nine, golden opportunity आपने मिस कर दी। इतना क्लोज आके भी आप मैच इसलिए नहीं हारे कि आप कोई कम टीम थे, आप इसलिए हारे हो because आप एक प्रोफेशनल साइड की तरह खेले ही नहीं ना। आपको समझ में, आपको विश्वास ही नहीं था कि हम जीत सकते हैं, एक सेल्फ बिलीफ ही नहीं है, जबरदस्ती खेले जा रहे हो। स्मृति मंधाना की शॉट देख लो आप, जमाइमा रॉड्रिगेज की शॉट देख लो आप, हरमनप्रीत कौर की अप्रोच देख लो एंड में, दीप्ति अच्छा खेल गई बीच में, बट हरमनप्रीत कौर यार मैं फिर वही बोलूँगा, सत्रहवां ओवर, ऋचा घोष ठीक है रन आउट हो गई है, लगातार डॉट बॉल्स, लगातार डॉट बॉल्स, सत्रहवें ओवर में एक रन आया है और फाइनल ओवर में पहली बॉल पे सिंगल लेके अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो गई आप कि नहीं जी चलो जी आप लोग मार लो। वो कहाँ से मारेगी यार, वो श्रेयंका पाटिल कहाँ से मार लेगी भाई, कहाँ से उससे छक्का लग रहा है? सारी की सारी जिम्मेदारी दूसरों पर छोड़ के आ गए। और आप इतनी बड़ी, आप देखिए अब बुरा नहीं मानना चाहिए किसी को, विमेंस CRICKET में इक्वल पे है, है हो गया। विमेंस CRICKET में विमेंस प्रीमियर लीग है, हो गई। विमेंस क्रिकेटर सारी की सारी स्टार्स हैं, सबको एड्स भी मिलती हैं, पैसा भी सबको, जब मैंने पहले ही बताया था पीएसएल में मिला कितना पैसा नहीं है जितना स्मृति मंधाना हरमनप्रीत कौर को मिलता होगा, पूरे पीएसएल में नहीं है। ये दोनों चाहे तो पीएसएल खरीद लें, पाकिस्तान की इनकी जो लीग होती है। बाबर आजम जो आज ड्रॉप हुआ है टीम से, वो जिंदगी में कभी स्मृति या हरमनप्रीत जितना पेचेक नहीं ले सकता। सारी बातें आपके फेवर में है, रिजल्ट क्या है, आपकी परफॉर्मेंस क्या है, ये बताइए आप। क्यों क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए आपको,
रन रेट अभी भी आपकी बहुत अच्छी।
क्यों आपको क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए? आप नौ रन से हार रहे हो, आप जाके देखो तो सही, चौदह तो आपने एक्स्ट्रा दिए, वाइड के पाँच रन दे रहे हो, चौदह एक्स्ट्रा दिए हैं, अगर वो ही बचा लेते तो मैच जीत जाते। लास्ट ओवर की लास्ट बॉल पे छक्का खा गई फालतू में ही श्रेयंका पाटिल।
लास्ट ओवर की लास्ट बॉल में छक्का हमने जब बॉलिंग कराई है, नाइन रन से आप हारे हो यार। कितने क्लो कितना क्लोज मैच था, जीते पड़े थे आप। द माइटी ऑस्ट्रेलियंस, ऑस्ट्रेलियंस को तो कोई हरा ही नहीं सकता, पकड़ लिया था आपने यार। न्यूजीलैंड पता कितने मार्जिन से हारी थी? साठ सत्तर रन से हार गई थी न्यूजीलैंड, ये ऑस्ट्रेलिया से साठ रन से ऑलमोस्ट हार गई थी।
58 59
आप तो सिर्फ नौ रन से हारे हो, आप तो मैच जीतने के कगार पे थे। Just sloppy shabby cricket by India, nonsensical decisions, blunders, brain fade and not expected from the captain. Harmanpreet Kaur जिस तरीके से खेली है आज, मतलब गेम सिर्फ दिखाने के लिए कि हां भाई हम चेस के लिए जा रहे हैं। जब एंड में बारी आई जिताने की तो अपनी जिम्मेदारी से हाथ धो लिया कि नहीं जी नहीं, आप not out का पचास का फायदा क्या हो बनाने का।
पूरा गेम बनाया, संभाला, विकेट गई इतनी सारी, और उसके बाद लास्ट में आके मिडन खेल दिया पूरा, और फिर जब लास्ट ओवर आया
सारी facilities, big paychecks, big ad deals, women's cricket को क्या नहीं मिल रहा। हमारे हमारे चैनल के ऊपर स्मृति मंधाना ही फेस है, VIRAT KOHLI फेस नहीं है। नीचे स्मृति मंधाना ही नजर आ रही है आपको। You are such popular big stars now, you can't make the argument कि नहीं भी अब तो विमेंस CRICKET के साथ फेयर नहीं होता। Where are the results? New Zealand से हारती हो आप, 58 रन से हार जाती हो। जो ढंग की टीम आती है आपसे जीता नहीं जाता। पाकिस्तान के साथ भी तो आप मर मर के जीती थी ना, असली बात तो यही है।
नेट रेट बेटर हो सकती थी आपकी।
एक मैच आप ढंग से खेली हो श्रीलंका वाला, श्रीलंका कोई टीम है, उनसे भी आप एशिया कप हार गई थी फाइनल। पाकिस्तान के अगेंस्ट भी आप डर डर के मर मर के लास्ट ओवर में जाके जीती थी, और श्रीलंका को आपने ठोका है बस एक ढंग से। श्रीलंका को तो पाकिस्तान ने भी हरा दिया, श्रीलंका तो पहली टीम है जो एलिमिनेट हो गई टूर्नामेंट से, और उन्होंने भी अपने घर में आपको एशिया कप हरा दिया था। ये तो आपके हाल है। अब ये आपकी अपडेटेड है भैया points table. Australia women number one पे है, चार मैच में चार मैच जीती है, आठ पॉइंट है, प्लस 2.2 की रन रेट है इनकी, ठीक है नहीं, नेट रन रेट। तो ये तो क्वालिफाई कर चुकी है, इनकी तो बात ही करना क्या है, ये तो छह बार की वर्ल्ड चैंपियन है, तो obviously they are the best in the business.
हम्म
Indian women चार मैच में दो मैच जीती हैं, दो हारी हैं, चार ही पॉइंट है और प्लस थ्री टू टू अभी इनकी नेट रन रेट है। पाकिस्तान उससे नीचे माइनस पॉइंट फोर एट एट, बीच में न्यूजीलैंड है plus two plus point two eight two. तो अगर पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को हराया और इस तरीके से हराया कि उनकी अपनी net run rate plus three plus point three two two से ऊपर नहीं हुई, तब आप थ्रू हो गए। लेकिन पाकिस्तान के फरिश्ते भी न्यूजीलैंड को नहीं हरा सकते भाई। न्यूजीलैंड ने आपको हरा दिया था 58 रन से, पाकिस्तान कहां से हरा देगी?
हम्म
चलो इट्स अ गेम, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अब आप दूसरों पे डिपेंडेंट हो रहे हो, अब आप पाकिस्तान के हाथ जोड़ रहे हो जी आप प्लीज जीत जाना तो हम थ्रू हो जाते हैं। ये क्या टूर्नामेंट है यार?
This is just a very very embarrassing situation for us. I mean इतनी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस, वहां पे जय शाह साहब बोल चुके हैं कि जी हम तो विमेंस T20 WORLD CUP उठाएंगे, ऐसे उठाओगे तो यहां तो आपके जनाजे उठ गए हैं, अब क्या उठाओगे? And the captain, the captain should be leading from the front. आप वहां पे पार्टनरशिप लगाते हैं, आप जमाइमा को बोलते हैं कि भाई हर बॉल हवा में नहीं मारनी है, अच्छे खेल रहे हो आप, बट जब बारी आई जिताने की, आप निकल ली सबसे पहले। You should take the onus on yourself, you should hit the boundaries. पहली बॉल अगर आपको लग रहा था कि नहीं भाई सिंगल ही आ रहा है, आप मत लो ना। पांच पे, जहां छह पे चौदह बनाने थे, पांच पे चौदह बनाने होते, क्या हो जाता? बाउंड्री आती आती नहीं आती नहीं आती, हारते कम से कम आप तो स्ट्राइक पे होते। आपने जहां सिंगल ले लिया, मैच तो हम वहीं पे हार गए थे। लास्ट ओवर में पहली बॉल पे जब आपने सिंगल लिया है, जब नॉन स्ट्राइकर से, अ, स्ट्राइकर एंड पे आई है हमारी बॉलर, मैच तो वहीं पे हार गए थे कि आपने गिव अप कर दिया।
बाद में भी सिंगल लिया है, पहली बॉल के बाद जब तीसरी बॉल पे मेरे ख्याल से स्ट्राइक पे आई, उसके बाद भी जो है उन्होंने सिंगल ले लिया है।
चौथी बॉल पे, चौथी बॉल पे,
ये भी समझ में नहीं आया भाई कि तेरह रन ही चाहिए थे उस पर, अरुंधति शायद रन आउट हुई थी, फिर दोबारा आपने सिंगल ले लिया था।
चौथी बॉल पे। अच्छा भूलिए मत,
आपको और कोई बात नहीं है, आप मेंटली जो है ना, आपके दिमाग में यह है कि आप ऑस्ट्रेलिया को हरा ही नहीं सकते।
हार गए थे, सही बात है,
सच बात तो यही है। You can't get over this mental block कि we can not beat Australia. You have to get over this यार। आप कोई वो खलीफे नहीं है, आप मैच में पूरे पूरे थे, आपने बॉलिंग से भी उनको पकड़ लिया था, बैटिंग से भी पकड़ लिया था, but end of the day जैसी आपको फिनिश लाइन दिखी आप चोक कर गए। You have choked in this match. You have not lost by 58 run, 60 run, 40 run, 30 run. You have not even lost by 10 run. 9 run का डिफरेंस था, 14 तो तुमने एक्स्ट्रा दिए, पांच पांच रन तो वाइड के दे रहे हो। कीपर से बॉल पकड़ी नहीं जा रही, फील्डर से कैच नहीं पकड़ी जा रही, कप्तान से स्ट्राइक नहीं पकड़ी जा रही, वर्ल्ड कप पकड़ोगे? ऐसी थोड़ी वो बन गए 6 बार के चैंपियन यार। उनको पता है कि उनको तो हारा हुआ मैच भी जीत जाते हैं, तुम तो उनको प्लेटर पे सजा के मैच दे रहे हो।
हारा हुआ मैच ही था एक तरीके से ये भी।
हार गए थे वो, मैं तो नहीं मान सकता यार कि इस मैच में आप कोई बहुत ज्यादा पीछे थे, अच्छा खासा आप आगे थे मैच में।
ऑलमोस्ट हार ही चुके थे।
मेरे को तो समझ नहीं आ रही कि आज हरमनप्रीत कौर क्या उनके दिमाग में आई।
मैच हारे हो, मैच हारे हो आप, जहां पर हरमनप्रीत कौर नॉट आउट है आपकी कैप्टन, रन बना के पूरा मैच बना के पावर प्ले में तीन विकेट चले गए थे आपके, वो ग्यारह तक की रन रेट चली गई थी,
उन्होंने कैच भी छोड़ा था,
आप देखो शेफाली
वहां से
भूलिए मत।
वर्मा ने, शेफाली वर्मा ने आपको आउटस्टैंडिंग स्टार्ट दी, 13 बॉलों पे 20 रन, 153 की स्ट्राइक रेट।
वापसी की आपने।
उधर भी किसी ने नहीं मारा, मारा इतना तेज, हाँ नीचे से मारा स्ट्रिकलैंड ने जो लास्ट में जो छक्का लग गया, ठीक है, बट उसके बाद स्मृति मंधाना, देखो स्मृति मंधाना का तो अब इनफेमस हो गई है कि स्मृति मंधाना कभी भी बड़े मैच में, प्रेशर मैच में परफॉर्म करती ही नहीं है।
लिचफील्ड
अभी श्रीलंका वाले मैच में आप 50 मार के आई थी, आपकी फॉर्म अच्छी थी, राइट, कोई रन नहीं आए दोबारा। न्यूजीलैंड वाली गेम में हाफ फ्लॉप थी, ऑस्ट्रेलिया वाली गेम आई, डू और die match for India, the biggest batter The biggest brand Smriti Mandhana again flop, 50 की स्ट्राइक रेट है, 12 बॉलों पे 6 रन मारे।
इंटेंट ही नहीं दिख रही थी,
कुछ नहीं, फ्लॉप
एंड
सिंगल तक नहीं निकल।
पूरे तरीके से,
अजीबो गरीब डिसमिसल, कोई इतनी बढ़िया बॉल नहीं थी, short pitch ball back foot के ऊपर जाके एलबीडब्ल्यू।
स्पिन खेला ही नहीं गया।
Very very disappointed with Smriti Mandhana, इतनी एक्सपेक्टेशन होती है, कभी भी डिलीवर नहीं करती। Jemimah Rodrigues came out blazing, guns blazing, बहुत बढ़िया जी, 12 बॉलों पे 16 रन, 133 की स्ट्राइक रेट, तगड़े चौके मारे 3। फालतू में आपको पता है कि शेफाली वर्मा आउट हो चुकी है, स्मृति मंधाना आउट हो चुकी है, शॉर्ट बॉल कोई आउट होने वाली बॉल नहीं है, straight down the throat of the fielder, सीधी हाथ में मार दी, सीधी हाथ में मार दी। हरमनप्रीत कौर पूरी मेहनत करके मिट्टी पलीत कर दी एंड के अंदर, स्ट्राइक ही नहीं ले रही, और जब स्ट्राइक मिल भी रही है डॉट बॉल खेल रही है। 47 पे 54 नॉट आउट, 114 की स्ट्राइक रेट है यहां पर। दीप्ति शर्मा 25 पे 29, ये बढ़िया खेली, ये बढ़िया खेली, जब तक ये क्रीज पे थी हरमन के साथ लग रहा था कि जीत जाएंगे।
हम्म
ऋचा घोष रन आउट, भाई पता नहीं पैनिक क्यों कर रहे हो यार। ज-, अच्छा, ऋचा घोष रन आउट क्यों हुई कि हरमनप्रीत कौर को स्ट्राइक देनी है,
हम्म
हम्म
सीधा हाथ में मार के भाग गई। तो जब इतनी ही अर्जेंसी से स्ट्राइक देनी थी, you were thinking right कि हाँ भाई हरमन को स्ट्राइक देनी है, तो एंड लास्ट ओवर में हरमन क्यों दूसरों को स्ट्राइक दे रही है? मतलब कोई लॉजिक था इसका? पूजा वस्त्रकर आई, उसने थोड़ी बहुत shorts लगाई, नौ, अ, 6 बॉलों में 9 रन, 150 की स्ट्राइक रेट बढ़िया लग रही थी। वो जैसी आउट हुई है बंटा धार हो गया। अरुंधति रेड्डी से कुछ नहीं हुआ, यहां तो हैट्रिक हो गई ऑलमोस्ट।
ये तो सब वही run out run out.
Arundhati Reddy, Shreyanka Patil, Radha Yadav, Renuka Thakur, match खत्म। 142 फॉर 9। शक्लें देखो अब एक दूसरे की। WORLD CUP खत्म हो गया आपका।
हरमनप्रीत कौर का आपको याद होना चाहिए कैच भी ड्रॉप हुआ था। कैच ड्रॉप होने के बावजूद जब वहां पे आप सेट हो गए थे, क्या मतलब बनता था कि आपको वहां पे रेणुका को, आपको श्रेयंका को, आपको राधा यादव को वहां पे स्ट्राइक देना है?
भाई ऐसा नहीं था कि आप ये मैच जीत नहीं सकते थे, ऊपर वाले ने पूरा मौका दिया था आपको। आपकी 11 की रन रेट चली गई थी, उसके बावजूद यार आप मैच में वापसी कर गए थे।
आपने कोप अप कर लिया था,
वो एक ओवर मेडन जाने के बावजूद भी अगले ओवर में रन आ गए थे यार। मोलिनिक्स के ओवर में रन बनाए थे जब लगातार दो दो चौके लगाए थे, उसके बावजूद समझ में ये नहीं आया लास्ट ओवर है, 13-14 रन चाहिए जीतने के लिए, और आप पहली बॉल पर स्ट्राइक ले रहे हो, ऑफ स्ट्राइक हो जा रहे हो, जबकि 14 रन वो आपने बनाने थे भाई। ना कोई श्रेयंका आके बनाती, ना अरुंधति बनाती, ना रेणुका आके बनाती, कोई नहीं, किसी ने नहीं बनाने थे वो। और आप मैच हारे हो, हरमनप्रीत नॉट आउट रही है आपकी, ये, ये समझ से ही परे है, सारे आउट हो गए। अगर वो लास्ट में आउट हो जाती चलो समझ में भी आती, बोलते वेल फॉट, कोई और नहीं था, अकेली खड़ी रही थी। भाई तुम अकेली खड़ी रही और ऑफ स्ट्राइक, दू सामने वाले एंड से सबको आउट होते हुए देखा भाई, राधा तू आउट हो जा, अरुंधति तू आउट हो जा, श्रेयंका पाटिल आप आउट हो जाइए, मैं यहां पर खड़ी हूं, मैंने 54 रन बना दिए, यहां तक मैं लिए, अब छक्के तुम मार लो। छक्के आप नहीं बना मारने थे यार, छक्के सिर्फ तुम ही लगा सकते थी।
लग ही नहीं रहा था बैट से। लास्ट ओवर में बैट पे इनके बॉल नहीं आ रही थी।
अरे बैट पे लगी यार, देखिए अगर वो, वो स्ट्राइक पर खड़ी रहती चाहे ना लगती, एटलीस्ट ये होप तो रहती कि हाँ भाई छक्का मार सकती है।
वो ही मार सकती थी।
हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत कौर ही है वो। और ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भाई आप ही चलते हो, पुराना इतिहास उठा के देख लो।
यार ये देखो ना आप, आप ये देखो, अठारहवें ओवर में बारह रन आए, उन्नीसवें ओवर में चौदह रन आए, बैक टू बैक आपके दो ओवर में छब्बीस रन आ गए थे। चलो ठीक है, सत्रहवें ओवर में एक रन आया, एक विकेट भी आ गई, वहां से आप मैच में पीछे हो गए, लेकिन बैक टू बैक मोमेंटम वापस आया ना।
मोमेंटम आ गया था। हम्म।
अठारहवें ओवर में बारह रन आ गए, नाइनटीन्थ ओवर में चौदह रन आ गए, छब्बीस रन आए थे, राइट। लास्ट ओवर में फोर्टीन रन चाहिए थे। अब अगर आपके उन्नीसवें ओवर में फोर्टीन आ सकते तो लास्ट में भी आ सकते हैं। पहली बॉल पे आपने सिंगल ले लिया, पहली बॉल पे सिंगल ले लिया, ओवर ही खत्म हो गया, मैच ही खत्म हो गया आपका, आपने गिव अप कर दिया।
बिल्कुल आ सकते
ऑस्ट्रेलियंस भी हैरान थे कि कर क्या रही है ये।
देखना चाहूंगा, बोलेंगे क्या एक बार सुनना चाहेंगे।
जी मैं देख रहा हूँ क्या बोलती हैं ये।
सही बोला कोबरा ने, आप तो सिंगल लेके बाकी सबको आउट होते हुए देख रहे हो कि चलो जी आप भी गए, आप भी गए, आप भी गए। सारी मेहनत करके लास्ट ओवर में किया क्या बंटाधार। भाई आप अगर स्ट्राइक पे होती, आपसे बॉल नहीं लगती, we could have taken the defeat के कोई बात नहीं जी, हमारी बेस्ट बैटर हमारी कैप्टन थी, नहीं लगता, नहीं दिन था, फिनिश नहीं कर पाई। आपने अपने आप को अपॉर्चुनिटी ही नहीं दी कि आप स्ट्राइक पे होती।
बीच में आई भी तीसरी बॉल पर, उसके बावजूद भी आप ऑफ स्ट्राइक हो गए, दोबारा से स्ट्राइक ले ली यार।
फिर वापस स्ट्राइक वहां पे दे दिया था
जब फील्डर के हाथ में गई है, सर्कल पार नहीं हुआ, कवर्स पर ही बॉल है, तो यार वहीं पर।
यार।
और यार गेम में भी तो आप ही वापसी करवा के लेके आई हो ना, ये भी तो देखो किस बात का लास्ट में आके मेंटल ब्लॉकेज हो गया कि हम जीत नहीं सकते। वापसी भी तो आप ही ने करवाई, तीन विकेट चले गए, उसके बाद पार्टनरशिप की दीप्ति के साथ, फिर जब विकेट गई, फिर जब मेडन वो विकेट आया, एक रन आया, उसके बाद फिर चौदह रन, फिर बारह रन, तो भाई वापसी भी पूरे मैच में आप ही ने करवाई, आप ही थी वहां पर। It was Australia versus Harmanpreet, कोई और था ही नहीं। लास्ट में आके फिर वही आपका हाल हुआ कि स्ट्राइक जो है वहां पर दे दी। वही बिल्कुल वर्ल्ड कप फाइनल याद आ गया था, ओडीआई वर्ल्ड कप वाला। सूर्य कुमार यादव आए कि स्ट्राइक दे रहे कुलदीप यादव को,
सेवनटीन्थ ओवर में जब ऋचा घोष रन आउट हुई हैं, उसके बाद सारी डॉट बॉल आपने खेली,
हम्म।
सारी डॉट बॉल उन्होंने खेली।
ठीक है जी। अठारहवें उन्नीस ओवर में काफी अच्छे रन आ गए, आपकी वापसी हो गई मैच में। क्यों आपने जिम्मेदारी नहीं ली? क्या क्यों आपको कॉन्फिडेंस नहीं था कि आप मैच फिनिश कर सकती हैं जब आप फिफ्टी प्लस खेल रही थी? आप सिक्सेस भी मार लेते हो, आप फोर्स भी मार लेते हो, आपने मारे नहीं है इस मैच में, आप भाग ही गए ना, आप मैच से ही भाग गई। और मैं ये हैरान हूं कि कोई बाइलैटरल या कोई ऐसा मैच नहीं था कि, कि इसका कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं है। This is the world cup. आप वर्ल्ड कप खेलने गए हो, दिल तब टूटता है जब देखते हो ना कि आप वर्ल्ड कप में जाके ऐसी बैटिंग कर रही हो। वर्ल्ड कप है यार ये, और आपकी कप्तान ही भाग गई। लास्ट ओवर में कप्तान literally run away from her responsibility ना, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। चलो जी मैं ऑफ स्ट्राइक हो गई, आप लोग फिनिश कर लो। वो कहां से फिनिश कर लेंगी यार, वो नहीं मार सकती थी, वो उनको कभी जिंदगी में छक्का नहीं मारा है, वो कहां से आज छक्का मार लेगी वर्ल्ड कप फाइनल में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, उनके बेस्ट बॉलर के अगेंस्ट।
और भाई दुख तब होता है जब पूरा गेम आपने बनाया यार, दुख तब है कि आप नॉट आउट रहे हो,
और ऑस्ट्रेलिया भी तो आप ही से डर रही थी ना।
ये देखिए ये क्या कह रही हैं, ये
54 रन आप ही ने बनाया भाई, हमेशा ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट आप ही रन बनाती आई हो।
ये कह रही है कि I think their entire team contributed, they don't depend on one and two players, they have lot of all-rounders who contribute. We also planned well and we were in the game. They didn't give runs, easy runs away.
and made it difficult for us. They are an experienced side. मतलब आप अपनी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं लेना चाहते हो एक तरीके से। That is something that is not in your control. मतलब इनके हाथ में था ही नहीं ये चीज, कंट्रोल में ही नहीं थी ये गेम।
क्या नहीं था
Radha bowled really well, she was in the game, she was fielding well well.
देखिए मैं आपको बताऊं, ये 19वें ओवर में जो थक गई थी ना,
You need a character, पता नहीं क्या है ये।
हम्म
मेरे ख्याल टैंक में गैस खत्म हो गई थी, इन्होंने गिव अप ही कर दिया था। ये पूरी तरीके से एग्जॉस्ट हो गई थी, पता नहीं ये फिटनेस का मसला है या जो टेपिंग करी हुई है नेक के ऊपर इनको कोई इंजरी है, but she was totally exhausted and I think that is why last over में भी she said के चाहिए भाई सिंगल ले लो, क्योंकि अब मैं तो नहीं मार सकती, मेरे मैं I am just out of breath.
I think शायद वो मोमेंटम टूट गया वो।
उन्होंने फिजियो को भी बुलाया, so she was so tired that she gave up. So I am very surprised कि लास्ट ओवर में जाके you give up when it was time to finish the game, you finished uh, all our hopes and aspirations, आपने खत्म ही कर दिया। तो ठीक है, मुबारक हो ऑस्ट्रेलिया को, another I mean well deserved victory and they really seem unbeatable, although today they should have been beat. आज ऑस्ट्रेलिया ने अपनी परफेक्ट गेम नहीं खेली ना, ना बैट के साथ ना बॉल के साथ। मैं बोलूंगा India was always in the game, but हमने थोड़ा सा स्लॉपीनेस ज्यादा करी।
बिल्कुल
अगर हम फील्ड में अच्छे होते, अगर कैचिंग अच्छी करते, अगर बाउंड्रीज रोकते, एक्स्ट्राज इतने ना देते, तो 101% आपको यहां पर विनिंग साइड पे आज INDIA नजर आती।
एक्स्ट्राज हमने बहुत दे दिए।
And Harmanpreet Kaur also disappointed, plus Smriti Mandhana भाई 12 में 6, अब 12 पे 12 तो मार के जाओ, 6 तो एक्स्ट्रा मिले।
आप आप नौ रन से हारे थे ना, वो लास्ट बॉल पे छक्का आया, आप तीन रन से हारते। सोचो वो तीन रन इधर उधर जो है वो आया थे, वो लास्ट बॉल का छक्का कितना फायदा करिए ऑस्ट्रेलिया को।
इन्होंने भी यही कहा है,
लास्ट बॉल पे वो छक्का अगर नहीं आता आप
और इन्होंने भी
मैंने तब भी बोला था
तीन रन से हारते।
यही कहा है, इन्होंने कहा है कि it was a chaseable total.
कि ये ये इनको मैच जिता गया।
जब मैं और दीप्ति थे, जब वो कहा, कह रही है वो कि हमने कुछ बॉल छोड़ दी वहां पे, we didn't hit a few balls.
चेज में तो ये लोग थे ही,
और साथ ही में इन्होंने लास्ट में क्या कहा है, वो वाली ऐसी चल रही है,
यार ये एसी बंद कर दिया है क्या? उसको प्लीज चला दीजिए,
वो वाली चल रही
लास्ट में इन्होंने कहा है कि if we had an opportunity to play another game it would have been great.
दिमाग खराब हो गया।
मतलब अब आप गेम और तलाश रहे हो ताकि आप क्वालिफाई करो। ये दिन आ गए,
न्यूजीलैंड से आप 58 रन से हार गए, पाकिस्तान से मर मर के आप जीते हो, ठीक है ना। एक ढंग का चैलेंज, जो दो ढंग की गेम्स थी न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया, दोनों हार गए आप।
दोनों हार गए,
ऑस्ट्रेलिया वाली जीत सकते थे, डर के ही हार गए आप।
यार, ये भी तो जीत सकते थे,
तो ऑस्ट्रेलिया वाली यही
हाथ में
मतलब ये
तो है,
था गेम पूरा का पूरा,
हाँ ऑस्ट्रेलिया वाली तो है।
न्यूजीलैंड वाली गेम 58 रन से वो तो आप जीत भी नहीं सकते थे, और बल्कि पाकिस्तान ने आपसे बेटर खेला था, हार हार गए वो। कम से कम उनका स्किल लेवल इतना नहीं है, वो आपके लेवल की टीम नहीं है, उनको आपकी जितनी फैसिलिटीज नहीं मिलती, फिर भी उन्होंने आपको फाइट दे दी थी। और अब आप पाकिस्तान के हाथ जोड़ोगे लिटरली। अब तो कंडीशन तो सिचुएशन तो आपकी यही है ना कि पाकिस्तान के हाथ जोड़ो कि जी आप मैच जीत जाना न्यूजीलैंड से और रन रेट इतनी ज्यादा मत कर लेना, नेट रन रेट कि हमसे आगे निकल जाओ, तब हम चले जाएंगे जी सेमीफाइनल में।
पाकिस्तान की तो नेगेटिव में रनिंग
हाँ तो भाई वो न्यूजीलैंड से जैसे अगर जीतते भी हैं वो, तो इतनी तो रन रेट नहीं बढ़नी चाहिए उनकी नेट रन रेट की INDIA से ज्यादा हो जाए। तो अगर पाकिस्तान 14 अक्टूबर को मैच है, अगर पाकिस्तान मतलब कल ही है मैच,
नहीं नहीं पड़ेगा,
कल ही है मैच,
कल ही है, कल ही है।
अगर पाकिस्तान न्यूजीलैंड से जीत जाती है, अब INDIA का सिनारियो क्या है सेमीफाइनल पहुंचने का? हमने तो बंटाधार करवा लिया अपना। Now we are dependent on neighbours Pakistan.
सो, Pakistan के हाथ जोड़ो कि भाई अगर आपने न्यूजीलैंड को हरा दिया तो INDIA सेमीफाइनल में पहुंच जाएगी, नहीं तो अपने बैग्स पैक करना शुरू करो और घर आ जाओ। वैसे तो मैं बताऊं, फ्लाइट में तो एक पैर भी होना चाहिए अभी आपका, because
पैक कर लो
सही बात है।
न्यूजीलैंड हरा, हराने ही वाली है पाकिस्तान को, वो हारेंगे नहीं, वो तगड़ी टीम है।
भाई, उनका जीत जीतते ही न्यूजीलैंड क्वालिफाई है, क्योंकि चार पॉइंट उनके ऑलरेडी हैं,
So it's practically it's all over for you.
हाँ
वो तो जीत के सीधे सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड आ जाएंगे।
Super chat दिखा दीजिएगा।
लेकिन
अच्छा, रॉयल चैलेंज चूज बोल्ड का पोल भी आपसे पूछा था, इस वाले में भी डाल दीजिए कि भाई who is responsible for this loss, Smriti Mandhana, Harmanpreet Kaur, या आपकी इन दोनों को डाल दीजिए, और तो मेरे को
वैसे
यार
दिखती नहीं दिमाग
बस और कोई तो कोई है
हमारे साथ ही
में।
नहीं,
क्या होता है, और आप हमेशा देख लो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट वैसे तो सब निकल जाते हैं, उसमें चाहे आप स्मृति को देख लें, जमाइमा को देख लें, शेफाली को देख लें, हरमनप्रीत कौर ही खड़ी रहती है वहां पे, हमेशा रन बनाती है और लास्ट में आके फिनिश कभी नहीं कर पाती।
फिनिश नहीं कर पाती है।
पिछला WORLD CUP देख लो आप, वो रन आउट हो गई, वहां पर बल्ला नहीं आ पाया। 172 वाली नॉक देख लो, वो मैच नहीं जीत पाए। आज भी आप देख लो रन बनाए, not out रही, आज भी आप हार गई। तो ये भाई ये फिनिश क्यों नहीं कर पाती हो? सबसे एक्सपीरियंस आप ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खड़ा आपको रहना आता है, रन बनाने आपको आते हैं, हमारे साथ ही क्यों होती है ये?
देखिए प्रॉब्लम पता क्या होता है हमारी चेज में, मैंने हमारी चेज में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम, और सुपर चैट दिखाना शुरू करेगा, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमारी चेज में ये है कि आप ना कभी भी डोमिनेट नहीं कर रही थी, you were always behind कि अच्छा हम चेज कर रही हैं, can we get up to the run rate.
हम्म
कभी ऐसा था कि you were ahead of the required run rate? कभी भी नहीं था, पूरे मैच में नहीं था कभी भी।
कभी नहीं।
बीच में जैसे दीप्ति शर्मा और हरमनप्रीत कौर की पार्टनरशिप भी लगी, लेकिन it was not an explosive partnership, it was a run ball partnership कि चलो भाई सात रन पर ओवर हम खेल रहे हैं, हमें रिक्वायर्ड रन रेट साढ़े आठ की हो गई, साढ़े नौ की हो गई, साढ़े दस की हो गई, लेकिन हम कभी भी रन रेट के आसपास नहीं थे, हम हमेशा पीछे चल रहे थे। We were hanging in the match, living on a prayer, लेकिन कभी भी हम डोमिनेट नहीं, हमने कभी भी ऑस्ट्रेलिया के ऊपर रियल प्रेशर नहीं डाला। ऑस्ट्रेलिया हमेशा से मैच में आ गई थी। कभी भी आपने चेज में जीतना होता है ना, तो आपको एक बार तो ऑपोजिशन को प्रेशर देना होता है कि हम आगे निकल गए। कोई बड़ा ओवर जहां पे आपकी रिक्वायर्ड रन रेट जो है वो दस से गिरकर रन बॉल आ जाती, कभी नहीं हुआ ना, आपकी ग्यारह पे चलेगी, बल्कि आपकी बढ़ती जा रही थी रिक्वायर्ड रन रेट।
ग्यारह तक की चली गई थी रन रेट,
तो आपने बीच में खेला, उसमें आप हमेशा भागते रहे भागते रहे उनके पीछे, एंड में
उसके बाद वापसी करी आपने।
अठारह उन्नीस ओवर तो अच्छा भी आया था, छब्बीस रन का आया था।
जाके आप चोक कर गए, एंड में जाके आप चोक कर गए। बट वही बात है ना भाई कि आपको अच्छी स्टार्ट भी मिल गई, आपकी सुपरस्टार स्मृति मंधाना ने एक और बार एक बहुत बड़े मैच में मिस कर दी अपॉर्चुनिटी। बारह बॉलों पे छह रन बना के आप एलबीडब्ल्यू हो रही हो, मरी हुई बॉल पे, इतनी शॉर्ट पिच बॉल पे, प्लस जमाइमा ने विकेट फेंक दी, हरमनप्रीत कौर फिनिश नहीं कर पा रही।
एग्जैक्टली
सब किस किस को पकड़ोगे भाई? खैर सुपर चैट देख लेते हैं एक बार आपकी। और दोस्तों लाइक जरूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा Sports Yaari को।
पूरे तरीके से
फिलहाल तो हो जाए तो हमें पकड़ेगा,
सिंगुलैरिटी बोल रहे हैं, can we get KOHLI twenty, भाई ये देख
ये तो हो गया था,
देख लिया भाई।
लिया था, अब क्या कहा, we can't get anything, match is over. आगे आ जाइए।
मैच is over भाई।
Singularity, BCCI please rethink showering goodies on women players just to look good in the press, reward should be for performances not for gender. ये बात बिल्कुल ठीक है।
देखिए, आप जब जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं ना, तो आप परफॉर्मेंस में भी इक्वालिटी की बात करिए।
सही बात है।
अगर आप परफॉर्मेंस इक्वल नहीं रख सकते तो आपको इक्वल पे, इक्वल पर्क्स नहीं मिलनी चाहिए। भाई आमिर खान से किसी ने पूछा था कि ये आप जो विमेन हैं इन दी इंडस्ट्री, उनको इक्वल पे क्यों नहीं मिलती, मर्दों को तो करोड़ों रुपए मिलते हैं। तो आमिर खान ने बोला था जिस दिन ये ओपनिंग देने लग जाए, which the men are giving for any producer, if you invest in a female actor, अगर उनकी ओपनिंग इतने करोड़ों की होगी जितनी सलमान की, आमिर की, शाहरुख खान की होगी, अगर वो सोलो फिल्म दे सकती है तो वो इतना पैसा डिजर्व कर रही है।
Money back ला पाए।
It is all business is all about performance ना at the end of the day. If you are not performing, you are still getting these perks, then you don't deserve them. भाई आप, आपसे अच्छी तो पाकिस्तान की टीम रही, उनको कुछ भी नहीं मिलता। पाकिस्तान फीमेल CRICKET टीम को क्या मिलता है, बल्कि और उधर इतनी मुश्किलों में खेलती हैं, इतनी पेट्रियार्कल सोसाइटी है। शाहिद अफरीदी जैसे लोग बोलते हैं भाई पाकिस्तान की लड़कियों को तो CRICKET खेलना ही नहीं चाहिए, वो फिर भी फाइट करके सिस्टम से खेल रही हैं, अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही है, और उन्होंने आपकी टीम को फाइट दे दी थी by the way, last over तक मैच चला गया था।
उन्नीसवें ओवर में मैच खत्म हुआ था वो।
तो फिर आप किस मुंह से अपने आप को वर्ल्ड क्लास और ब्रांड एम्बेसडर्स और ये वो बनते हो आप?